हेलो फ्रेंड्स मकर्शंक्रांती की आप सबको बहुत बहुत शुब काम नाए आज मकर्शंक्रांती है इसलिए मैं आपके साथ शेयर करी हूँ स्वीट मुंगल की रेसिपी चलिए देख लेते हैं से कैसे बनाना है सबसे पहले गैस को अउन कर देंगे गैस में रखेंगे एक पैन इसमें डालेंगे घी मुंगदाल और चावल को हमने इकॉल क्वांधिटि में लिया है और उसे बॉयल करके रख लिया है और कुछ समने काटके रखा है सबसे पहले हम इसमें डालेंगे ड्राइ फ्रूट्स और इसे लो फ्लेम में फ्राइ करेंगे गुड को मैंने मेल्ट करके रखा है ड्राइ फ्रूट्स में मैंने बादाम, किश्मिश और थोड़े काजू लिये हैं इसे हलका गोल्डन होने तक फ्राइ करेंगे यह बहुती सिंपल रेसिपी है प्री प्रिपरेशन्स कर लिया जाए तो यह बहुत जल्दी बन जाता है यहाँ पर मैं डालूँगी बॉयल किया हुआ चावल साथ में डालेंगे बॉयल किया हुआ दाल मकरशंकरंती का त्योहार हर स्टेट में अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है साथ में पॉंगल बनाया जाता है और समुद्रस नान का बहुत महत्व होता है चलिए अब इसमें डाल देते हैं मेल्ट कियो हुआ गुड़ और इसे कर लेगे अच्छे से मिक्स गुड़ को हमेशा मेल्ट करके ही डाले क्योंकि इसमें बहुत सारी इंप्यूरिटी सोती है तो मेल्ट करके इसे चान कर ही डाले पॉंगल कई तरह से बनाया जाता है यहाँ पर मैं आपको सबसे आसान तरीका बता रही हूँ पॉंगल बनाने का चलिए यह मिक्स हो गया है इसमें हम डाल देंगे रोस्ट किया हुआ तिल और साथ में डालेंगे इलाइची का पाउडर और इसे कर लेंगे मिक्स तिल को आप ड्राइ फ्रूट्स के साथ ही फ्राइ कर सकते हैं लेकिन मैंने यहाँ पर इसे ड्राय रोस्ट करके अलग से डाला है इस रेसिपी को आप लोग अपने किचन में ट्राय जरूर करें और मुझे अपने अनुभाव शेर करना ना भूलें कमेंट सेक्शन में अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो आप इसे अपने फ्रेंड के लिए बनाया है तो मैं इसे केले के पत्ते में साफ कर लूगे और इसके उपर डाल देंगे थोड़ा सा घी इस प्रकार से तयार है डिलिश्यस पॉंगल तो वन्स अगें हैपी मकर संक्रांती तो आल टेक केर थैंक यो फोर वाचिंग इस वीडियो